nagpur अमरावती मुंबई राजमार्ग संख्या 6 पर कोंढाली के समीपस्थ निर्मल सूत गिरनी के सामने 12 फरवरी की दोपहर करीब 12 बजे के दरमियान आकोला से जबलपुर जा रही कार क्रमांक M H P twenty C H three zero four one वाहन के सामने का टायर फटने से वाहन चालक का नियंत्रण बिगड़ने से तेज गति से आ रही कार रोड डिवाइडर से दूसरे लेन पर फेंकी गई, जिसमें कार में सवार तीन दो पुरुष एक महिला की घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। वहीं वाहन चालक महिला को गंभीर घायल अवस्था में एम्बुलेंस द्वारा nagpur के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार अर्चना संदीप अग्रवाल, अनूप विनोद गुप्ता, रेणुका अनूप गुप्ता तथा अक्षत अनूप गुप्ता आकोला से जबलपुर की ओर जा रहे थे, जिसमें अनूप गुप्ता, रेणुका गुप्ता तथा अक्षत अनूप गुप्ता तीनों जबलपुर निवासी तथा अर्चना संदीप अग्रवाल यह ग्वालियर निवासी कार चला रही थी। कार nagpur जिले के कोंढाली थाना क्षेत्र के खुर्सापार कोंढाई के बीच स्थित निर्मल सूत गिरानी के पास वाहन क्रमांक M P twenty C H three zero four one का सामने का टायर फटा। इसी वजह से तेज गति से आ रही कार रोड डिवाइडर से टकराई तथा अनियंत्रित कार रोड डिवाइडर के विरुद्ध दिशा में तीन चार पलटी मारकर फेंकी गई। यह दुर्घटना इतनी भयावह थी कि कार में बैठे गुप्ता परिवार के अनूप गुप्ता, रेणुका गुप्ता तथा अक्षत गुप्ता तीनों एक ही परिवार के तीनों के सर की खोपड़ी फटकर भेजे के टुकड़े टुकड़े कार में तथा कार के बाहर सड़क पर फैल गए थे। इस घटना की जानकारी ऑटो चालक रमजान पठान ने पुलिस को सूचना दी। घटना की जानकारी मिलते ही कोंढाली के थानेदार चंद्रकांत काले तथा राजमार्ग सुरक्षा सहायता पुलिस के पीएसआई गणेश भोयर अपने अपने स्टाफ के साथ त्वरित घटनास्थल पर पहुंचे तथा गंभीर घायल अर्चना संदीप अग्रवाल को एम्बुलेंस से nagpur रेफर किया गया। इस दुर्घटना के चलते एक लाइन का ट्रैफिक जाम हो गया था, जिसे पुलिस द्वारा सुचारू किया गया। इस भयावह दुर्घटना में अत्यंत गंभीर अवस्था मृतक अनूप गुप्ता, रेणुका गुप्ता तथा अक्षत गुप्ता को स्थानीय युवक सुभाष शेंद्रे, प्रज्वल धोटे, हेमराज बैठे, गोपाल सापल के सहयोग से तीनों मृतकों को कार निकालकर शव विच्छेदन के लिए काटोल ग्रामीण अस्पताल भेजा गया। घटना की जानकारी मिलते ही काटोल के उप विभागीय पुलिस अधिकारी नागेश जाधव, राजमार्ग सुरक्षा सहायता के उप विभागीय पुलिस अधिकारी संजय पांडे, प्रभारी एपीआई शरद मिश्रा, एएसआई सुनील बंसोड़, मंगेश धारपुरे, रवि बाम्बल, सुखदेव धुळे, गौरव मोकळे, किशोर लोही द्वारा घटनास्थल से दुर्घटनाग्रस्त वाहन को कोंढाली थाने में लाया गया। कोंढाली के थानेदार चंद्रकांत काले द्वारा वाहन चालक के खिलाफ गुना दाखिल कर आगे की जांच की जा रही है।